कक्षा छः की भूगोल हम लोग पढ़ रहे हैं, जहाँ पर अध्याय पाँच है पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, जहाँ पर हम इस सेशन के साथ साथ इसके प्रमुख नोट्स को भी पढ़ेंगे, जहाँ से परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं। ओल्ड और न्यू एनसीईआरटी को मिलाकर E-Learning With Durgesh के सबसे महत्वपूर्ण नोट्स हैं एनसीईआरटी की। जी हाँ, आज का टॉपिक महत्वपूर्ण है, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। एक एक करके तथ्यों को पढ़ेंगे, जहाँ जरूरत पड़े आपको सवाल न समझ में कमेंट करके सवाल भी पूछ सकते हैं। निःशुल्क क्लास आप सभी के लिए देश हित में राष्ट्र हित में है। टॉपिक है पृथ्वी के परिमंडल। जी हाँ, पृथ्वी के परिमंडल की जब हम बात करते हैं तो पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन है। ये हम आप लोग शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन है। यहाँ मानव जीवन के लिए आवश्यक तत्व है भूमि, जल तथा हवा पृथ्वी पर मौजूद है। और आप भी जानते हैं जीवन के लिए क्या क्या चीज़ें अहम हैं। पहली चीज़ तो भूमि, जल और हवा, मतलब बिना इनके तो जीवन पॉसिबल नहीं है, और हवा में भी ऑक्सीजन होना भी जरूरी है। तो इस प्रकार पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें तीन महत्वपूर्ण घटक हैं। बात करें भूमंडल, जिसे हम स्थलमंडल के नाम से जानते हैं, वायुमंडल और जलमंडल। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर तीन प्रमुख मंडल हैं। आइए तीनों मंडलों के बारे में क्रमवार रूप से पढ़ते हैं। जी है, भूमंडल, जिसे हम स्थल मंडल कहते हैं, इसे हम स्थल मंडल के नाम से जानते हैं। स्थल मंडल, स्थल मंडल है। पृथ्वी की सतह के दो मुख्य भागों में बांटा जा सकता है, महाद्वीप और महासागरीय बेसिन। बड़े स्थलीय भूभाग को महाद्वीप कहते हैं और यही महाद्वीप हमारे महाद्वीप और द्वीप जो है इन्हीं को हम भूमंडल या स्थल मंडल में अध्ययन करते हैं। जो विशाल जलाशय को हम महासागरीय बेसिन कहते हैं, जिन्हें हम जलमंडल में अध्ययन करते हैं। दुनिया के सभी महासागर एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। दुनिया के जितने भी महासागर हैं किसी भी तरह से वो एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं, इसलिए हर जगह समुद्र का स्तर एक समान होता है। इसलिए जो समुद्र का जल स्तर होता है सब जगह समान होता है। इसलिए दुनिया की कोई भी ऊंचाई या गहराई को मापना होता है तो हम वाटर लेवल के सापेक्ष ही नापते हैं। यहाँ तक कि जब किसी रेलवे स्टेशन पर जाते होंगे, जो स्टेशन का बोर्ड लगा होता है जिले का या जो स्टेशन के नाम का, वहाँ पे नीचे पतली लाइन में लिखा होता है। जैसे कि इतना बड़ा आपका बोर्ड है येलो कलर का, जैसे मान लीजिए यहाँ पे जौनपुर लिखा है, सपोज that यहाँ पे जौनपुर लिखा, तो नीचे यही लिखा होगा समुद्र तल से इसकी ऊंचाई। इस तरह से स्टेशन पे जो बोर्ड लगे होते हैं पीला कलर का, येलो कलर का, तो वहाँ पर आपने देखा होगा, आपको याद होगा। इसीलिए समुद्र तल से ज़मीन की ऊंचाई मापी जाती है और समुद्र तल के स्तर को जीरो माना जाता है। जो समुद्र तल का स्तर ऊपर का, जिसे हम जीरो लेवल मानते हैं, उसी के आधार पर दुनिया के सभी ऊंचाई और सभी गहराई को मापा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, खासकर आजकल परीक्षा में कोर्ट वाले सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए आपके लिए उपयोगी है। पृथ्वी पर सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, जो समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचाई पर है। दूसरी तरफ पृथ्वी की सबसे गहरी गर्त, यहाँ पे गर्त कहते हैं, या गहरी जगह यहाँ पे कह सकते हैं, गहरी गर्त जो है मैरियाना ट्रेंच है, जो प्रशांत महासागर में जिसकी गहराई समुद्र से ग्यारह हज़ार बाईस मीटर है। तो ये भी सवाल आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ये दोनों ऊंचाई और गहराई ये समुद्र तल के सापेक्ष ही मापी जाती है। तो आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट रख लें। वैसे वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी मित्रों को शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे कुछ महाद्वीप है, जैसे आप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, एशिया महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है ये। अब हम और आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे पृथ्वी के परिमंडल का जो अध्याय है आज, इस परिमंडल में हम देखेंगे महाद्वीप। <clears throat> वैसे महाद्वीपों के बारे में हम विशेष अध्ययन करेंगे जब विश्व भूगोल की सीरीज पढ़ेंगे एनसीईआरटी के बाद के सीरीज में। वैसे यहाँ पर हम केवल केवल जितना चीज़ें एनसीईआरटी में दी गई हैं केवल उतने का ही अध्ययन करेंगे, क्योंकि कक्षा छः के एनसीईआरटी उस लेवल का है और हम लेवल के हिसाब से पढ़ रहे हैं, तथ्यों की तरफ बढ़ रहे हैं। दुनिया में सात महाद्वीप, एक सवाल पूछा जाता है, ये सरल सवाल है, वैसे अब इसका ट्रेंड नहीं रहा, लेकिन फिर भी जानना जरूरी है कि दुनिया में कुल सात महाद्वीप है। अगर मैं पूछूँ आठवां महाद्वीप कौन सा खोजा गया था, तो इसका जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिए। अगर आपने वीडियो को यहाँ से देखा और सीरियस अगर आप देखते हैं और चाहते हैं कि भूगोल एनसीईआरटी की सीरीज आपके लिए कंटिन्यू रहे, तो सपोर्ट करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। जो जलाशयों के कारण एक दूसरे से अलग है, जो क्या है जलाशयों के कारण एक दूसरे से अलग है। सात महाद्वीपों के नाम हैं एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका महाद्वीप। ये सात महाद्वीप हैं। भूभाग का अधिकांश हिस्सा उत्तरी गोलार्ध में, अगर हम देखें तो अगर पूरी पृथ्वी को अगर हम इस तरह से अगर देखें तो जो पृथ्वी है ये, इसमें कुछ चीज़ें कॉमन है। अगर आपको जो जानना भी जरूरी है कि पृथ्वी का जो उत्तरी गोलार्ध, अगर हम देखें उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में स्थल मंडल की प्रधानता है, माने स्थल मंडल ज़्यादा है, जलमंडल कम है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में जलमंडल की प्रधानता और स्थल मंडल कम है। तो ये आपके लिए ज़रूरी है महाद्वीपों के बारे में जानना। ठीक, चलिए बाकी महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत वगैरह क्या है, महाद्वीप कैसे बने हैं, कैसे इसका निर्माण हुआ है, तो इसके लिए महाद्वीप का विस्थापन कैसे हुआ है, इसके लिए जब हम, आ, वैकल्पिक विषय के रूप में पढ़ेंगे तथ्यों को, तब इसके बारे में विधिवत रूप से हम आपसे चर्चा जरूर करेंगे। आइए जानते हैं एशिया, पहले महाद्वीप जो है एशिया के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पे शॉर्ट पे पढ़ेंगे, वैसे जब भी हम एशिया महाद्वीप के बारे में पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आएंगी और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें आएंगी जो हमारे पढ़ने और समझने के लिए महत्वपूर्ण होंगी। लेकिन यहाँ पर हम उन्हीं तथ्यों को पढ़ेंगे जहाँ से हमारे परीक्षा में सवाल आ सकते हैं। ठीक, किसी को कोई यहाँ पे, अ, पूछना हो तो पूछ सकते हैं। ठीक, चलिए, एशिया महाद्वीप ये सबसे बड़ा महाद्वीप है। कैसा महाद्वीप है? ये सबसे बड़ा महाद्वीप है। जी हाँ, अगर इस महाद्वीप के बारे में जानें तो पृथ्वी के भूभाग का लगभग एक तिहाई हिस्सा एशिया महाद्वीप में है। ये सबसे बड़ा महाद्वीप है, इसलिए इसका एक तिहाई हिस्सा जो है वह इसी में है। यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यह महाद्वीप कहाँ पर है? पूर्वी गोलार्ध में है। कहाँ पर है? पूर्वी गोलार्ध में। <clears throat> उत्तर पूर्वी, उत्तरी गोलार्ध में, पूर्वी गोलार्ध में, यूँ कह सकते हैं।
एशिया से होकर कर्क रेखा गुजरता है। अगर बात करें एशिया महाद्वीप से होकर कर्क रेखा गुजरता है, तो इसलिए यहाँ से परीक्षा में प्रश्न भी कई बार पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, एशिया का नाम प्राचीन है, उसकी उत्पत्ति की अलग अलग व्याख्याएं भी होती हैं। तो इसके लिए हम आगे चलते हैं। अगर हम देखेंगे तो पश्चिम में यूराल पर्वत एशिया और यूरोप को अलग करता है। अगर पश्चिम में देखा जाए तो जो यूराल पर्वत है यह एशिया को यूरोप से अलग करता है। एशिया और यूरोप एक दो ऐसे महाद्वीप हैं जो आपस में जुड़े हुए हैं, स्थलखंड से जुड़े हुए हैं। बाकी जितने महाद्वीप हैं वो एक दूसरे से अलग हैं। एशिया और यूरोप को सम्मिलित रूप को हम यूरेशिया कहते हैं, इसीलिए हम एशिया और यूरोप को सम्मिलित भाग को हम क्या कहते हैं, यूरेशिया कहते हैं। और हम जानते हैं कि यूराल पर्वत के साथ चलती है और फिर हम एम्बा नदी के साथ दक्षिण में कई चीज़ें ऐसी हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। एशिया की अगर देखा जाए सबसे ऊंची चोटी, सबसे लंबी नदी, इस तरह के जो कॉन्सेप्ट हैं वो आगे के हम तथ्यों में, सीरीजों में हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे और आपके साथ मिलकर पढ़ेंगे भी। ठीक है, <clears throat> तो एशिया महाद्वीप में कुछ कितने देश हैं जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगर हम बात करें यूरोप महाद्वीप की, एशिया की तुलना में यूरोप बहुत छोटा है और एशिया के पश्चिम में स्थित है। यह तीन तरफ से जलाशयों से घिरा हुआ है। यूरोप से होकर आर्कटिक वृत्त गुजरता है। यूरोप से होकर क्या होता है, आर्कटिक वृत्त जो है वो भी गुजरता है। अब यूरोप महाद्वीप के बारे में अगर पूछा जाए तो क्या आप बता सकते हैं, बताइए फटाफट कमेंट करके, <clears throat> जो भी कर सकते हैं बताइए। वैसे हम लोग कोशिश करेंगे इस तथ्यों को पढ़ने के लिए। अब पढ़ते हैं अफ्रीका महाद्वीप। जब भी हमारे मन में, जहन में अफ्रीका महाद्वीप आता है, देखिए अफ्रीका में टाइपिंग में थोड़ा सा एरर है, ये हो गया अफ्रीका महाद्वीप। ये दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अफ्रीका का अधिकांश हिस्सा उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इकलौता महाद्वीप है जिससे होकर तीन मुख्य समांतर रेखाएं गुजरती हैं, कर्क रेखा, भूमध्य रेखाएं, मकर रेखा। माने तीनों जो रेखा है वो इसी महाद्वीप से होकर गुजरती है। और इसमें अगर बात करें तो जो अफ्रीका महाद्वीप में देशों की संख्या है लगभग चौवन देश हैं, लगभग चौवन देश हैं। कहीं कहीं आपको छप्पन मिल जाता है, लेकिन वैसे आप बताइएगा कि आपके हिसाब से कुल कितने देश हैं। यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अफ्रीका से होकर विषुवत रेखा, जिसे भूमध्य रेखा कहते हैं, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों गुजरती है। विषुवत रेखा अफ्रीका के लगभग बीचों बीच से गुजरती है। दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा का मरुस्थल अफ्रीका महाद्वीप में ही है। दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी अफ्रीका में ही है। देखिए टाइपिंग में थोड़ा सा एरर है, मैं बार बार सुधार दे रहा हूँ। यह महाद्वीप चारों ओर से जल से घिरा हुआ है। ठीक है, चारों ओर से अगर देखें तो भूमध्य सागर, लाल सागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर से घिरा है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो अल्जीरिया अगर देखा जाए अफ्रीका में क्षेत्रफल सबसे बड़ा जो देश है वो कौन सा है? अल्जीरिया है। और अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा देश देखा जाए तो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य है। नाइजीरिया अफ्रीका का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। अगर पूछा जाता है कई बार परीक्षा में, जो नाइजीरिया देश है वो अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है और अफ्रीका का सबसे कम आबादी वाला जो देश है वो सेशल्स है। अब हम अगर यूरोप के ऊपर आप लोगों ने पढ़ लिया कि यूरोप संघ में कुल सत्ताईस सदस्य हैं, ये पूछा जाता है, ठीक है, यहाँ से भी सवाल आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। और आगे हम देखेंगे, हाँ, एशिया के बारे में आपको मैंने ऊपर बता भी दिया था। एशिया दुनिया में कुल सबसे बड़े देश हैं। चीन एशिया का सबसे बड़ा देश है आबादी के मामले में, क्षेत्रफल के मामले में एशिया का सबसे बड़ा देश रूस है, ठीक है। तो इस तरह के सवाल आपके कई बार परीक्षाओं में आ चुके हैं। अब हम देखते हैं उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जानना जरूरी है, आइए इसको भी पढ़ लेते हैं। जब भी हमारे मन में, जहन में इस तरह के सवाल आते हैं तो पढ़ना भी लाजमी हो जाता है। अब आपको बताना है कि उत्तरी अमेरिका ये तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप, अगर क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से देखा जाए तो तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अब उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका आपस में पनामा जल संधि से जुड़े हुए हैं। <clears throat> ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, ये कई बार आपकी परीक्षा में पूछ ली जाती है। स्थल संधि क्या होती है? स्थल का एक ऐसा सकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है, उसे हम स्थल संधि कहते हैं। और स्थल संधि का नाम है पनामा। क्या नाम है? पनामा नाम है, ठीक। तो मुझे नहीं लगता कि अब आपको यहाँ से कोई गलती होगी या यहाँ से आपके मन में कोई प्रश्न या कोई संशय होगा, ठीक है। यहाँ तक किसी के मन में कोई डाउट हो, कोई सवाल हो तो बिना झिझक के आप पूछेगा और हमारा पूरा पूरा उद्देश्य होगा कि हम आपको इन सारे तथ्यों को स्पष्ट करें और बताएं। उत्तरी अमेरिका की हम बात करें, उत्तरी अमेरिका उत्तरी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। तो जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा है, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर। और ये ऐसा महाद्वीप है जो जनसंख्या के दृष्टिकोण से पांचवां स्थान रखता है, लेकिन अगर क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से देखा जाए तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। और यह पृथ्वी के पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है और उत्तर पश्चिमी गोलार्ध में कह सकते हैं इसे, क्योंकि यहाँ से परीक्षाओं में जब सवाल पूछे जाते हैं तो भैया जब सवाल पूछे जाएंगे तो तथ्यों को भी पढ़ना जरूरी है। और साथ ही साथ ये भी जानते रहिएगा कि ये प्रसिद्ध जो सुपीरियर झील है इसी महाद्वीप पर है, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के जो सीमा पर है। और राकीज पर्वतमाला इसी महाद्वीप के पश्चिम से बहती है। अब दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की तरफ चलते हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप आकार की दृष्टि से दक्षिण अमेरिका चौथे स्थान पर आता है। महाद्वीपों की जनसंख्या की दृष्टि से इसका चौथा स्थान है। यह पृथ्वी के पश्चिमी गोलार्ध में भी स्थित है। और यह पनामा, अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो पनामा है क्योंकि कई बार पूछा जाता है कि यार पनामा से इसका क्या संबंध है, तो यहाँ पे ये जात बात आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जो पनामा के इस्थमस द्वारा उत्तर अमेरिका महाद्वीप से जुड़ा हुआ है। ये दुनिया के दो सबसे ऊंचे ज्वालामुखी जिनका नाम माउंट चिम्बाराजो है और माउंट माउंट कोटापैक्सी इसी महाद्वीप पर है। और कॉफ़ी के लिए उत्पादन के लिए बहुत प्रसिद्ध ब्राज़ील जो है इसी महाद्वीप में देश है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा जहाँ पर काफ़ी उत्पादन होता है। जब भारत देश की सबसे बड़ी जो सांप की आबादी आबादी है एनाकोंडा, वो आश्रय यही है। ठीक है, इस महाद्वीप का सबसे बड़ा जो देश है वो आपका ब्राज़ील है। तो यहाँ से सवाल आपके प्राय कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और आज भी मैंने कोशिश किया कि उन सभी तथ्यों के बारे में आपको परिचय करा दे। और यह महाद्वीप दो महासागर से घिरा, अटलांटिक और प्रशांत महासागर। एंडीज दुनिया की सबसे लंबी पर्वतमाला है और ऊपर उत्तर अमेरिका में राकीज पर्वतमाला है और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में एंडीज पर्वतमाला है। दुनिया की सबसे विशाल नदी अमेजन नदी इसी महाद्वीप में, अगर चौड़ाई के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सबसे चौड़ी नदी है अमेजन नदी, वो इसी महाद्वीप में है। ठीक है, तो यहाँ से सवाल आपकी परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं और हम चाहते हैं कि आपने भी इसे पढ़ा और समझा होगा। हम और आगे चलते हैं इसके तथ्यों के साथ। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप ये सबसे छोटा महाद्वीप है। यह पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और चारों ओर से समुद्र से घिरा होने के कारण ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। कौन सा महाद्वीप कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जानते हैं। अब उन्नीस और यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर कंगारू बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए कंगारू महाद्वीप के नाम से जानते हैं। और ये चारों तरफ से देखा जाए तो किस महाद्वीप से घिरा है, जरा कमेंट करके इस सेशन में जवाब दीजिएगा। जो लोग भी इस वीडियो को पढ़ रहे हैं या जो लोग भी इस वीडियो को हमारे साथ देख रहे हैं, क्योंकि कई बार सवाल परीक्षा में आता है और लोग गलती भी कर जाते हैं। जवाब दिया करें, मतलब ये मानिए कि आप लाइव सेशन में बैठे हैं, क्लास में बैठे हैं और आप अपने घर पर बैठ के पढ़ रहे हैं। तो ऑस्ट्रेलिया को ओशिनिया भी कहा जाता है, ओशिनिया महाद्वीप कहा जाता है और जनसंख्या की दृष्टि से छठे स्थान पर आता है। और महाद्वीप का आकार जो है वो सबसे छोटा महाद्वीप है। ठीक, और ये पूर्वी गोलार्ध में कहाँ पर है? पूर्वी गोलार्ध में। ये द्वीप महाद्वीप के रूप में जाना जाता है, द्वीपीय महाद्वीप के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे दुनिया की सबसे बड़ी मूंगा चट्टान ग्रेट बैरियर रीफ यहीं पर है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर महाद्वीप सबसे बड़ा जो देश है, एक ही देश है, ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, तो ये कई बार यहाँ से सवाल परीक्षा में पूछा जाता है। इस महाद्वीप के बीच से मकर रेखा गुजरती है। कौन सी रेखा गुजरती है? मकर रेखा गुजरती है। आइए आगे चलते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में। ये एक विशाल महाद्वीप है जो दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र में स्थित है। दक्षिणी ध्रुव पर इस महाद्वीप में केंद्र में स्थित है। इस महाद्वीप में मनुष्य का स्थायी निवास नहीं है। कई देशों ने शोध केंद्र खोल रखे हैं। भारत के शोध केंद्रों के नाम मैत्री और गंगोत्री है। क्या नाम है इसके? मैत्री और गंगोत्री। और यहाँ पे ये भी जानते रहिएगा कि विश्व की अ, अन, अगर देखा जाए आकार में तो पांचवा है, लेकिन यहाँ पे जनसंख्या नहीं निवास करती। ठीक है, और अंटार्कटिका महाद्वीप में और पृथ्वी का सबसे दक्षिणी ध्रुव पर यह महाद्वीप स्थित है।
यहाँ मैत्री गंगोत्री भारत के शोध संयंत्र हैं। ठीक है, यहाँ पर बर्फ की मोटी मोटी चादरें हैं, इसलिए ये आपके लिए परीक्षा के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने स्थल मंडल में प्रमुख सात महाद्वीपों के बारे में पढ़ लिया और समझ लिया। ठीक, अब हम बढ़ते हैं वायुमंडल की तरफ। देखिए, इसकी जो नोट्स है टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है दुर्गेश सर, बिना स्पेस के E-Learning With Durgesh आएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा सभी लोग जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। पृथ्वी के चारों ओर घिरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को हम वायुमंडल कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। वायुमंडल हमारे पृथ्वी का एक अभिन्न अंग है जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी से जुड़ा हुआ है। वायु जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण भाग है। वायु के बिना कोई भी जीव जीवित नहीं रह सकता, यह हम और आप सभी जानते हैं। यह जीवन के लिए हानिकारक पराबैंगनी किरणों को रोकने तथा जीवन के लिए अनुकूलन तापमान बनाए रखने में सहायक है। वायु का निन्यानवे परसेंट भाग देखा जाए तो वायुमंडल के बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई में ही पाया जाता है। यूं कहें तो पृथ्वी के इर्द गिर्द वायु का भंडार है। पृथ्वी के पर्यावरण में वायुमंडल की अहम भूमिका होती है। वायुमंडल हवा से बना है जो कई गैस, जलवाष्प और धूल कणों से मिलकर बनी है। बना पृथ्वी के वायु पर्यावरण में वायुमंडल की अहम भूमिका होती है। जो वायुमंडल है हवा से बना है जो कई गैस, जलवाष्प और धूल कणों से मिलकर बनी है। अब हम बात करते हैं हवा का संगठन। अगर यहाँ पे हवा के संगठन की बात करें तो यह हवा यह मुख्य रूप से नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से बनी है। किससे? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से। हवा में अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन, मतलब दो गैसों को मिलाकर हमारे वायुमंडल का निन्यानवे परसेंट गैस हो जाता है। शेष एक परसेंट हिस्सा कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और अन्य जो गैसें हैं उनसे मिलकर बना है। अगर नाइट्रोजन की भूमिका पूछा जाए तो पौधों के लिए नाइट्रोजन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि पौधों को कई अणु बनाने के लिए नाइट्रोजन की जरूरत पड़ती है। क्योंकि पौधे से ही भोजन मिलता है, इसलिए नाइट्रोजन हमारे लिए और अन्य जंतुओं के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है। ठीक, अब ऑक्सीजन की बात करते हैं। सजीवों के श्वसन के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होती है। इसके अलावा किसी भी चीज़ के दहन करने के लिए ऑक्सीजन अनिवार्य और जरूरी होता है। अब हम आगे बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की भूमिका क्या है? पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग प्रकाश संश्लेषण के लिए करते हैं। आपको भी पता होगा कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा पौधे भोजन बनाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड सूर्य की ऊष्मा को पकड़ कर रखता है और इस ऊष्मा को हमारे वायुमंडल से बाहर नहीं जाने देता। इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी पर समुचित तापमान बनाए रखने में भी मदद करता है। तो ये आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड ना होता पृथ्वी पर तो जीवन भी संभव नहीं होता। इस कथन की पुष्टि आप कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से कर सकते हैं। ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ वायुमंडल घनत्व भी बदलता है। अगर ऊंचाई बदलने के साथ साथ वायुमंडल का घनत्व भी बदलता है। समुद्र तल पर हवा का घनत्व सबसे अधिक होता है। ये सब इंपॉर्टेंट लाइनें कूट वाले सवाल में पूछे जाते हैं। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं हवा का घनत्व क्या होता है, घटता जाता है। सामान्य दाब में हम आसानी से सांस लेते हैं, लेकिन जब हम हवा का दबाव कम हो जाता है तो हमें सांस लेने में कठिनाई होती है। इसलिए पहाड़ों पर हवा का दबाव बहुत कम होता है और तभी पर्वतरोही जो जाते हैं पहाड़ों पर अपने साथ ऑक्सीजन का सिलेंडर ले जाते हैं ताकि वह आसानी से सांस ले सके। और हम जानते हैं हवा की गति में दबाव की अहम भूमिका होती है। हवा हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलती है और हवा को हम पवन भी कहते हैं। ठीक, बाकी आगे कक्षाओं में जब एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो हम और चीज़ों को क्लियर कर लेंगे। हम जानते हैं क्षोभ मंडल, जिसे हम परिवर्तन मंडल के नाम से भी जानते हैं। इस मंडल में मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं घटती हैं वह इसी मंडल में घटती हैं। क्षोभ मंडल में चाहे वर्षा होना, बादल गड़कना, बादल कड़कना, बादल का बनना, कोहरा पड़ना, ठीक है, हिमपात होना, ओला पड़ना, ये सभी इसी मंडल में होती हैं। इस मंडल में ऊंचाई पर बढ़ने के साथ साथ तापमान में भी गिरावट आती है। समताप मंडल, इस मंडल में ओजोन परत पाया जाता है, इसलिए इसे ओजोन मंडल भी कहते हैं। कौन सा मंडल? ओजोन मंडल कहते हैं। यहाँ पे तापमान लगभग बराबर होता है। यहाँ पर मौसम संबंधित घटनाएं नहीं घटती, इसलिए इसमें वायुमंडल, इस वायुमंडल में हवाई जहाज उड़ने के लिए उपयुक्त दशाएं मिलती है, इसलिए इस मंडल में हवाई जहाज उड़ते हैं। आयन मंडल है, देखिए समताप मंडल में ही ओजोन मंडल होता है। आयन मंडल में क्या है, यहाँ जो किरणें होती हैं, खासकर तरंग दैर्ध्य जो होता है, सॉरी तरंग दैर्ध्य की क्या बात, मतलब ये मान लीजिएगा जो हमारा आयन मंडल होता है, इससे आयनिक किरणें यहाँ पर होती हैं और इस वजह से इस मंडल में जितने भी रेडियो एक्टिव, जैसे या यूँ कह सकते हैं कि जैसे हमारे यहाँ जो टेलीविज़न, टीवी, रेडियो आदि जो नेटवर्क्स आते हैं वो इस आयन मंडल से ही होकर आते हैं। और बाह्यमंडल के बाद क्या होता है, टेम्परेचर जो होता है लगातार बढ़ता जाता है और वायु का घनत्व जो है कम हो जाता है। यहाँ बीच में एक होता है मध्य मंडल, जहाँ समताल मंडल के बाद मध्य मंडल आता है, जो हमारी पृथ्वी में सबसे कम तापमान होता है, उसके बाद लगातार तापमान क्या होता है, बढ़ता जाता है। अब क्षोभ मंडल को हम लोग पढ़ लेते हैं। क्षोभ मंडल क्या है, धरती की सबसे नीचे वाली परत है, जिसकी ऊंचाई ध्रुवों पर 8 किलोमीटर, विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर लगभग है। क्षोभ मंडल में तापमान की गिरावट एक सौ पैंसठ मीटर ऊपर जाने पर 1 डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है, लेकिन 1 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाने पर 6 डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ये कई बार आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है। क्षोभ मंडल में ही सभी वायुमंडलीय घटनाएं घटती हैं, जैसे बादल, आंधी, वर्षा। क्षोभ मंडल को संवहन मंडल या परिवर्तन मंडल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे मौसम और तापमान दोनों बदलते रहते हैं, क्योंकि संवहन धाराएं क्षोभ मंडल तक ही सीमित हैं। इस मंडल को अधोमंडल भी कहते हैं। इतने उपनामों से इसे जाना जाता है। आप चाहें तो क्षोभ मंडल की स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। आगे है समताप मंडल। समताप मंडल में हम लोग ध्यान देंगे कि 18 से 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक ये मंडल है। इसमें तापमान समान रहता है। इसमें मौसमी घटनाएं, आंधी, बादल, धूल कण कुछ नहीं होते। इस मंडल में वायुयान के उड़ने की अच्छी दशा पाई जाती है। समताप मंडल की मोटाई ध्रुवों पर सबसे अधिक है। कभी-कभी विषुवत रेखा पर समताप मंडल का लोप भी हो जाता है। कभी-कभी समताप मंडल में विशेष प्रकार के मेघों का भी निर्माण होता है, जिन्हें हम मुलाभ मेघ कहते हैं। यह आपकी परीक्षा में पूछा जाता है कि मुलाभ मेघ का निर्माण किस मंडल में होता है। अगला है ओजोन मंडल। तो ये ओजोन मंडल समताप मंडल में ही होता है, 32 से 60 लेकिन 50 किलोमीटर के बीच होता है लगभग। इस मंडल में ओजोन गैस की परतें पाई जाती है। ओजोन गैस ओ थ्री होता है। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है, इसलिए इसे पृथ्वी की सुरक्षा कवच कहा जाता है। इस मंडल को पृथ्वी की सुरक्षा कवच कहा जाता है।
आयन मंडल, आयन मंडल के बारे में जान लीजिएगा। इसकी ऊंचाई 60 से 640 किलोमीटर है। यह भाग कम वायुदाब तथा पराबैंगनी किरणों द्वारा आयनीकृत होता है। वायुमंडल क्या है? यह 640 किलोमीटर से लेकर ऊपर के भाग को हम वायुमंडल कहते हैं। इस पर कोई भी सीमा निर्धारित नहीं है। इस मंडल में हाइड्रोजन और हीलियम हल्की गैसों की प्रधानता है। अब हम लोग पढ़ते हैं जलमंडल। जलमंडल क्या है? जलमंडल से मेरा तात्पर्य कि जल की उस परत से है जो पृथ्वी की सतह पर सागर, महासागर, झील, नदियाँ और दूसरे जलाशय के रूप में फैली हुई हैं। हमारी पृथ्वी की सतह पर संपूर्ण के संपूर्ण क्षेत्रफल इकहत्तर परसेंट भाग में जल का विस्तार पाया जाता है। सौरमंडल के ग्रहों में एकमात्र पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जिसमें जल पाया जाता है, इसलिए पृथ्वी को जलीय ग्रह और जल की अधिकता के कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। बात करते हैं जलमंडल की संरचना के बारे में, तो पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध में जलमंडल का विस्तार अधिक है। दक्षिणी गोलार्ध का लगभग अट्ठासी परसेंट भाग जल से ढका हुआ है, जबकि उत्तरी गोलार्ध का बावन परसेंट भाग ही जल से ढका हुआ है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध को जल गोलार्ध भी कहा जाता है। और जलमंडल की जो औसत गहराई है लगभग कहा जाता है तीन से चार किलोमीटर है। कितनी है? तीन से चार किलोमीटर है, क्योंकि यहाँ से भी सवाल, इस तरह के सवाल भी हमारे और आपकी परीक्षाओं में कई बार पूछे जाते हैं और पूछे जा चुके हैं, इसलिए आपको घबराना नहीं है, इस तरह के प्रश्नों को भी जवाब देते रहना है। चलिए हम इसी के साथ नए सेशन की तरफ बढ़ते हैं और आप लोग भी इस तरह के सेशन का हिस्सा बने रहिएगा, जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। जो भी जरूरत पड़े स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर तो पृथ्वी पर जितना जल उपलब्ध है उसका सत्तानवे परसेंट भाग महासागरों में कहाँ पर है? आज भी महासागर में ही है। दो परसेंट भाग बर्फ के चादरों के रूप में जमा है और एक परसेंट से कम भाग ताजे जल के रूप में है। इस तरह के सवाल कई बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाने की प्रबल जो है वो भी संभावना बनी रहेगी। आइए इस तरह के सेशन को आगे ले चलते हैं, जो धरातल के नीचे भूमिगत जल के रूप में भी मिलता है। जलमंडल में जल का कुल आयतन लगभग एक अरब पच्चीस करोड़ घन किलोमीटर है, जो कि इंपॉर्टेंट है। संपूर्ण विश्व में महासागरीय नितलों को सम्मिलित करते हुए यदि भूपर्पटी को समतल कर दिया जाए तो संसार 3650 मीटर गहरे जल में डूब जाएगा। तो ये <clears throat> चाहे तो फैक्ट आप लिख लें, चाहे यह फैक्ट आप लोग याद कर लें, यह आप सभी के लिए काफ़ी अहम और काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट है। ठीक है, चलिए इस के साथ हम लोग इस सेशन में थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं इस सेशन को पूरी तरह से क्लियर करने का। जलमंडल पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का इकहत्तर परसेंट भाग जल और उनतीस परसेंट भाग स्थल है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। इसमें महासागर, नदियां, झील, हिमनदियां, भूमिगत जल और वायुमंडल के जलवाष्प भी सम्मिलित है। महासागरों में सत्तानवे परसेंट भाग पर खारा जल पाया जाता है। यह इतना अधिक खारा होता है कि मानव के उपयोग में भी नहीं आता। शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ की परत और हिमनदी और भूमि का जल के रूप में पाया जाता है। तो जो आप सभी के लिए पढ़ने, जानने आदि के लिए महत्वपूर्ण है। हम बढ़ते हैं और आगे की तरफ। महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं, यह आपस में दूसरे जुड़े हुए हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। अब कुछ महासागरों के बारे में और उनके नाम भी पढ़ लेते हैं जो परीक्षा के दृष्टिकोण से हमारे और आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। जी हाँ, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो अगर इन के बारे में अगर हम कुछ बात करें तो दुनिया में पांच मुख्य महासागर हैं। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और दक्षिणी महासागर। ये <clears throat> परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी अहम और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। <clears throat> अब हम बात करते हैं प्रशांत महासागर। ये दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है। ये लगभग वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका मिलकर प्रशांत महासागर को चारों ओर से घेरे हुए हैं। ये दुनिया का सबसे गहरा स्थान कहाँ पर? इसी महाद्वीप पर है, जिसे दुनिया का सबसे गहरा गर्त, जिसे मैरियाना ट्रेंच कहते हैं, जो ग्यारह हज़ार बाईस मीटर की ऊंचाई पर है।